फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं यूपी टेट एग्ज़ाम 2021 के विषय में। तो फ्रेंड्स, आपका एग्ज़ाम कब होगा, जो विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स का हवाला आ रहा है, क्या ये सही है, किस हद तक यह सही है और क्या एग्ज़ाम 28 नवंबर को हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, उन सारे विषयों पर चर्चा होगी। तो फ्रेंड्स, अभी तक आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि यूपी टेट के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट हो आपको सबसे पहले सबसे सटीक इसी चैनल के माध्यम से आप तक पहुंचे। तो चलिए आपका टाइम न वेस्ट करते हुए सीधे टॉपिक पे चलते हैं और सारी कुछ अपडेट जान लेते हैं। फ्रेंड्स, जैसे आप लोगों को पता है, आपका फॉर्म जो भरने की प्रक्रिया थी 28 अक्टूबर तक थी। 28 अक्टूबर जो है लास्ट डेट है और आपको जो एग्ज़ाम डेट मिला है 28 नवंबर मिला है। फ्रेंड्स, आपको ये भी पता होना चाहिए इसमें कितने एप्लीकेशन आए हैं। तो कुल एप्लीकेशन जो आए हैं इक्कीस लाख बासठ हज़ार दो सौ सत्तासी एप्लीकेशन आए हैं। ऐसे कितने अभ्यर्थी हैं जो दोनों पेपर के लिए अप्लाई किया है, जो दोनों पेपर के लिए अप्लाई किया है, इक्यासी हज़ार दो सौ एक अभ्यर्थी ऐसे हैं जो पेपर वन और पेपर दो यानी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्तर दोनों के लिए अप्लाई किया है। तो आपको ये बात भी पता होनी चाहिए। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, आपका जो पेपर है इतने इस बार इतने एप्लीकेशन कैसे आया है, इसके पीछे कारण क्या है, वो सारी चीज़ जान लेते हैं। फ्रेंड्स, आपको पता होगा UPTT TET exam 2021 के अप्लाई करने का अंतिम तिथि छब्बीस अक्टूबर थी। सुप्रीम कोर्ट द्वारा एक मामले में एनआईओएस से डीएलएड करने वाले छात्रों को परीक्षा देने की अनुमति दिए जाने के आदेश के बाद यूपीटीटी एप्लीकेशन फॉर्म भरने के लिए दो दिन का समय अतिरिक्त दिया गया, जिसके बाद परीक्षा नियामक प्राधिकरण कार्यालय को अंतिम दिन कुल तेरह लाख बावन हजार छियासी आवेदन और मिले। मतलब आधे से ज़्यादा आवेदन जो है लास्ट दिन मिले हैं। तो आप इस समय इस बार कंपटीशन का पता लगा सकते हैं कि कंपटीशन किस लेवल पर रहेगा। फ्रेंड्स,
दोस्तों, अगर आपका सपना है यूपी टेट 2021 क्लियर करना तो फाइनली चक्षु प्रकाशन आप लोग के लिए लेकर आ चुकी है यूपी टेट की संपूर्ण बुक। जी हाँ दोस्तों, इसमें गाइड भी मिलने वाला है, आपको बुक भी मिलेगा। और एक खास बात यह है कि नवीनतम पैटर्न के आधारित पर यह बुक को डिजाइन किया गया है। इसमें आपको सभी बुक मिल जाएंगी। तीन हज़ार से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि लगातार क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, और दो सॉल्व पेपर्स भी आपको देखने को मिल जाएगा। इसका जो लेवल है बहुत ही अच्छी तरीके से इस बुक को डिज़ाइन किया गया है, बिल्कुल एक्सपर्ट के साथ इस बुक को डिज़ाइन किया गया है। इस बुक को आप ऑफलाइन मार्केट में ले सकते हैं या फिर अमेजन या फिर फ्लिपकार्ट में भी ले सकते हैं। आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या फिर आपको कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेगा, वहाँ आप घर बैठे अपने घर पर इस बुक को ऑर्डर कर सकते हैं। दोस्तों, इसके साथ ही आपको यूपी टेट की अलग अलग विषयों की भी बुकें मिल जाएंगी, ऑनलाइन में मिल जाएगी, ऑफलाइन मार्केट में मिल जाएगी। आप जहां भी चाहें वहां परचेज कर सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा।
यह परीक्षा 28 नवंबर 2021 को दो पालियों में आयोजित की जाएगी। पहली पाली की परीक्षा 10 बजे से साढ़े बारह बजे तक चलेगी और दूसरी पाली की परीक्षा जो है ढाई बजे से शाम पाँच बजे तक आयोजित की जाएगी। उत्तर प्रदेश के सभी जिलों में परीक्षा केंद्र बनाए जाने की तैयारी चल रही है। फ्रेंड्स, जैसा कि मैं आपको बता दूं, 28 नवंबर को एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना थोड़ा मुश्किल है। क्यों मुश्किल है वो सारी बातें मैं आपको बताता हूं। क्योंकि अभी पीएनपी जो है बीटीसी डीएलएड का रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट डिक्लेयर नहीं किया है। ये मंथ जो है पूरा जो है इसमें फेस्टिवल्स हैं तो इसमें छुट्टियां रहेंगी। अभी जब तक डी डीएलएड का रिजल्ट डिक्लेयर नहीं हो जाता है, एग्ज़ाम कंडक्ट करवाना मुश्किल रहेगा, इनके लिए एक चैलेंज रहेगा। तो देखते हैं, let's see, hope for best. जो भी होगा हम आपको आगे वीडियो के माध्यम से बताते रहेंगे। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में अपना सुझाव जरूर दीजिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए। अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि यूपी टेट या किसी अन्य एग्जाम के रिगार्डिंग कोई भी अपडेट हो आपको सबसे पहले सबसे सटीक इसी चैनल के माध्यम से मिले।